न्यूज स्पॉंसर ड्वाइस सुपर 35 कोचिंग इंस्टिटूट रीवा और सुहागी थाने में भी आरोपी के खिलाफ मामले पंजिबद हैं आरोपी दुर्गा शर्मा और फदुर्गेस मनगवा थाना के एक मामले में सालों से फरार चल रहा था जिसके खिलाफ पुलिस अधिक्षक के द्वारा गिरफतारी के लिए 3,000 रुपय का इनाम भी घोशित किया गया था वहीं थाना प्रभारी जेपी पटेल थाने की कमाल से भानते ही आगामी चुनाओं के मद्दे नजर अपरादियों की धर पकड़ तेश कर दिये हैं थाना प्रभारी जेपी पटेल ने बताया कि आरोपी के बारे में मुखबिर से जानकारी मिली थी कि आरोपी अपने घर में आकर चुपा हुआ है जिसकी सूचना मिलते ही थाना प्रबारी जेपी पटेल ने टीम को गठित कर वरिस्ट अधिकारियों के निर्देसा नुसार दुर्गा शर्मा के घर पर दबिश दी तो मौके पर पहुंचते ही पहले परजनों के द्वारा और महिलाओं के द्वारा उन्हें बिरोध का सामना करना पड़ा वही आरोपी घर के अंदर लोहे के दर्वाजों को दोनों तरब से बंद कर लिया था काफी मसकत की बाद तहसीलदार के उपस्तिती में दर्वाजे को तोड़ा गया तो आरोपी घर के भीतर बनाए एक टैंक में चिपा मिला जिसकी तलासी ली गई तो आरोपी ने 50 सीसी नसीली कोरेक्स के साथ गिरफतार किया गया है थाना प्रभारी जेपी पटेल के नेतरोत्यु में उपने रिक्षा ग्राम किलावन वर्मा चौकी प्रभारी गंगेव मनीशा उपाध्या थाना प्रभारी लौर थाना प्रभारी गड़ एवं थाना मनगमा के आधेईनस स्टाफ की महतपूर्ण भूमिका रही का सिंदी मेरा थानके का से साथखते हमके इनके खेखते हैं कि ऐखेया के दसे बेटा आधार थानार मोगनियां दोत्यृ इव्मकोर चौकी कैसे अधेर सेाइब करिड़ को जए ट चौक दूने आं? झाल झाल